Good morning children, page 47 मैं आपको फिर से एक्सप्लेन करना चाहती हूँ। इसमें क्या दिया है, read the sentences and write the correct form of verbs. अब देखिए बच्चों, वर्ब को हम लोग तीन तरीके से लिखते हैं, प्रेजेंट में, पास्ट में और फ्यूचर में, ठीक है। तो प्रेजेंट मतलब अभी का समय को प्रेजेंट बोलते हैं, पास्ट मतलब जो बीत चुका है उसको बोलते हैं, और फ्यूचर मतलब जो आने वाला कल है उसको बोलते हैं। तो यहाँ पे देखिए सेंटेंसेस क्या दिया हुआ है, प्रेजेंट का दिया हुआ है और जो बीत चुका है उसके बारे में है ये पेज में। तो कैसे लिखेंगे, Tina is skipping 20 times, मतलब टीना अभी बे-, 20 बार कूद चुकी है। उसके बाद कल बीत चुका है, तो इसमें क्या लिखेंगे, yesterday Tina skipped 50 times. फिर देखिए दूसरे सेंटेंसेस में, birds fly in the sky, मतलब पंक्षी अभी आसमान में उड़ रहे हैं। और yesterday a bird flew very high, कल एक पक्षी बहुत ऊंचा उड़ा था, ठीक है। उसके बाद Liam is riding a horse to the market, तो ये प्रेजेंट हो गया। और फिर येस्टरडे का क्या होगा, Liam, yesterday Liam rode on his horse to the market. फिर देखिए कैंगरू जम्प्स हाई, कैंगरू हमेशा ऊंचा कूदता है। Yesterday a kangaroo jumped over the wall, ठीक है, ये बीत चुका है। उसके बाद क्या है, बेबीज लाइक टू क्रॉल, बच्चे क्या करते हैं, रेंगते हैं। क्रॉल मतलब रेंगना, जैसे बच्चे चलते हैं ना दोनों हाथ पैर से, उसको क्रॉल बोलते हैं। Yesterday the baby crawled all the way to the gate, तो कल क्या किया था बच्चा, वो पूरा घर में ऐसे रेंग रहा था। तो चिल्ड्रन ये एक तरीका ऐसे हुआ। और अब ये देखिए इसमें क्या दिया हुआ है पेज नंबर 48 में, read the sentences and write the correct form of verbs. अब इसमें क्या करना है, प्रेजेंट, ठीक है, अभी जो हो रहा है उसको बोल, वो लिखना है, अभी जो चल रहा है मतलब कंटिन्यू हो रहा है, रुका नहीं है वो है। उसके बाद क्या है, जो बीत चुका है, मतलब आप समझिए अभी जो एक्शन हो रही है उसके बारे में करना है, एक्शन हो चुका है, ठीक है, और एक एक्शन चल रहा है और एक एक्शन हो चुका है, तो वैसे करके सेंटेंसेस लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पे वर्ड दिया है मॉप, तो आप कैसे लिखेंगे, I mopped the floor when I spill water. उसके बाद I was mopping the floor when the bell rang, ठीक है, ये चल रहा है अभी भी जारी है। उसके बाद थर्ड में क्या है, I mopped the floor from end to end. उसके बाद क्या है, Mohan cuts his nails regularly, Mohan हमेशा अपना नाखून काटता है। Mohan cut his nail yesterday, Mohan cut में क्या होता है, चेंज नहीं होते हैं, ये बीत चुका है तो इसमें हम लोग कट ही लिखेंगे, इसमें कोई चेंजेस नहीं होगी। उसके बाद क्या है, Mohan is cutting his nails, मतलब मोहन अभी नेल काट रहा है। फिर देखिए इस नीचे में क्या दिया है, John see with his eyes, John अभी अपने आँख से देख रहा है। John is seeing an elephant with his eyes, John अभी अपने आँखों से देख रहा है, एक चल रहा है। उसके बाद लास्ट में क्या है, John saw a big elephant yesterday, John कल एक बड़ा हाथी को देखा था।